सो गाइस, आज की इस वीडियो हम सीखेंगे अपने Computer का जो Watermark आता है विंडोज़ एक्टिवेशन का, उसको कैसे हटाते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे रिग एडिट और ओके करेंगे। आप विंडो आर करके लिख सकते हैं, नहीं तो आप सर्च कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको ऐसा विंडो मिलेगा और आपको यहाँ पे क्लिक करना है HKEY लोकल मशीन, इस पर क्लिक करना है। सो दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। उसके बाद हम जाएंगे यहाँ पे सिस्टम में। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे कंट्रोल सिस्टम में जब आप क्लिक करेंगे तो कंट्रोल सेट 001 इस पर क्लिक कर लेंगे और हम नीचे स्क्रॉल करेंगे, SVS करके एक ऑप्शन होता है, उसको हम पहले तो यहाँ पे सर्च करेंगे। सो दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन वाला बेल जरूर दबाइए कि जैसे मैं नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन बेल बज जाए। ये देखिए सबसे लास्ट में ऑप्शन होगा, ये वाला ऑप्शन चूज करना SBSVC, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम मॉडिफाई पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे वैल्यू डेटा है जो 3 है उसको हम 4 कर देंगे और ओके करेंगे। उसके बाद आप Computer आप रीस्टार्ट करेंगे।